यहाँ पे सिर्फ आपको उत्तर लिख देना है, उत्तर उत्तर भी नहीं लिखोगे, यू टी भी लिख दोगे ना तो भी वो आ जाएगा। कोई ये रियल लाइफ सिचुएशन बता रहा हूँ। हम लोग लेटर हेड प्रिंटिंग करवाते हैं और हमने दो तीन साल पहले किसी से लेटर हेड प्रिंटिंग करवाया था। आपकी बिलिंग के ऊपर है, हमारा तीन चार साल पुराना था जो हमने ढूंढ लिया था। Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों आज का जो वीडियो है वो पूरा रेंज रिपोर्ट्स के ऊपर है और इसमें मैं थोड़ी सी अलग अलग चीज़ें बताऊंगा आपको। पिछला जो एक वीडियो था वो नरेशन के ऊपर था, इसमें भी एक नरेशन का पॉइंट बता दूंगा, बट यहाँ पे हम लोग कुछ अलग देखेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, मैं ऐसे वीडियोस लेके आता रहता हूँ। सबसे पहले हम लोग चलते हैं इस वक्त सेल्स रजिस्टर में। सेल्स रजिस्टर में चलते हैं डी ए एस। यहाँ पे जाने के बाद हम एक पीरियड दे देते हैं। ये एक पूरे साल का पीरियड दे दिया मैंने। अभी यहाँ से हम लोगों को समझना है कि कोई एक पार्टी है दिल्ली की, कोई आपसे आके पूछता है अरे वो दिल्ली में मटेरियल गया था, वो वाला बिल निकालो ज़रा। कैसे निकालोगे? कॉल्यूमिनर रिपोर्ट से कर सकते हो, बट टाइम कंज्यूमिंग है। अगर आपके पास हज़ार दो हज़ार बिल्स है और ऐसा कोई स्टेट है जहाँ पे आपका ज़्यादा सेल नहीं होता है, बट गया हुआ है मटेरियल और आपको याद नहीं है कि बिल का पार्टी का नाम क्या था, अमाउंट क्या था। अमाउंट के थ्रू भी जाएंगे, पहले पार्टी के थ्रू जाके देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए नीचे एफ ट्वेल्व के बाजू में एक Range report का ऑप्शन होता है, ये देखिए alt F twelve. Direct shortcut भी कर सकते हो, यहाँ से भी जा सकते हो। यहाँ से अगर आप जाते हो, यहाँ पे हमेशा आपको पहले टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन में सिर्फ वाउचर की इंफॉर्मेशन आती है। ये कितना यूज़फुल है दोस्तों, आप देखना, सेकंड्स में आपका काम हो जाएगा। अगर आपके बहुत सारे बिल्स बनते हैं और आपको कुछ चीज़ निकालनी है, दो तरीके से बताऊंगा, दो तीन तरीके से आपको कितना ईजी लगेगा देख लेना। वाउचर में गए हम, वाउचर में जाने के बाद हमको सीधा जाना है, यहाँ पे लेजर टाइप करना है, ये लेजर्स में जाना है। लेजर्स में जाने के बाद देखिए यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आएंगे, आपको एड्रेस में जाना है। एड्रेस में जाना है, इसके बाद समझ लीजिए आपको दिल्ली में आपने कोई माल भेजा था, उतना ही पता है कि दिल्ली में कोई माल गया था। यहाँ पे आपको कंटेनिंग कर देना है, दिल्ली लिख दीजिए, आपका वो वाला बिल निकल जाएगा। ये देखिए दिल्ली की पार्टी यहाँ पे ओपन हो गई है। एंटर करके भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए दिल्ली लिखा हुआ है।
फिर से मैं बैक स्पेस करता हूँ। इस तरीके से आप निकाल सकते हो। आपको कोई आके बोलता है अरे वो उत्तर प्रदेश में माल गया था, उत्तर प्रदेश में माल गया था, कैसे निकालोगे? वैसे ही यहाँ से ऑल्ट एफ ट्वेल्व कर देना है, वाउचर में जाना है, यहाँ पे लेजर्स टाइप करना है। लेजर्स टाइप करने के बाद यहाँ पे एड्रेस में जाना है और यहाँ पे सिर्फ उत्तर लिख देना है। यहाँ पे कंटेनिंग करने के बाद यहाँ पे सिर्फ आपको उत्तर लिख देना है। उत्तर, उत्तर भी नहीं लिखोगे, यू टी भी लिख दोगे ना तो भी वो आ जाएगा। स्टार्टिंग की स्पेलिंग भी आप लिख दोगे ना तो ये देखिए उत्तर प्रदेश की पार्टी आ गई है। यहाँ पे हम अंदर भी जाके देख लेते हैं, ये देखिए उत्तर प्रदेश की पार्टी है। तो ये कितना इजीली हम ढूंढ सकते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए हम परचेज रजिस्टर में चलते हैं। ये आप कहीं से भी कर सकते हो, receipt, payment, purchase register, sales register, day book से भी कर सकते हो। यहाँ पे बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे जो सेल्स पर्सनस होते हैं वो कहीं से मटेरियल लेते हैं और वो खुद भूल जाते हैं बाद में कि कहाँ से मटेरियल लिया था। समझ लीजिए एक मध्य प्रदेश से एक मटेरियल मंगवाया था, ऐसे पूछेंगे ज़रा वो बिल निकाल के दो कितने में माल आया था। आपको भी नहीं पता होगा, उनको भी नहीं पता होगा, एक साल पहले का होगा तो आप भी भूल गए रहोगे। बट ये तरीके से आप बहुत आसानी से निकाल सकते हो। ऑल्ट एफ ट्वेल्व करना है, वाउचर में जाना है। वाउचर में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ से लेजर में। लेजर में जाने के बाद एड्रेस डालना है। एड्रेस डालने के बाद कंटेनिंग डालना है और यहाँ पे देखिए मैं मध्य डाल रहा हूँ, पार्टी का नाम भी नहीं पता है बट स्टेट वाइज हम निकाल सकते हैं। मध्य डाल रहा हूँ because Madhya Pradesh से कुछ एक परचेज आया था। देखिए एबीसी लिमिटेड करके एक कंपनी खुल गई है जो कि मध्य प्रदेश की है। यहाँ से देखिए एक बेसिन लिया है फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी टू को। हो सकता है ये लास्ट ईयर लिया हो, दो साल पहले लिया हो, आप पीरियड डाल के देख सकते हो। देखिए मध्य प्रदेश लिखा हुआ है, तो ये इतना आसान है। अभी हम लोग एक बार फिर से चलते हैं सेल्स रजिस्टर में, गेटवे ऑफ टैली से डी ए एस करके सेल्स रजिस्टर में जा रहा हूँ और मैं फिर से एक पीरियड दे रहा हूँ। और अभी हम अमाउंट वाइज एक बार देख लेते हैं कि अमाउंट वाइज कैसे हम देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक पीरियड है, अभी आपको एक बिल निकालना है। आप, आपका जो स्टाफ है वो आके आपको बोलता है कि एक बिल निकालो। यहाँ पे मैं ऑल्ट एफ ट्वेल्व कर देता हूँ कि जिसका अमाउंट हो, एक परफेक्ट अमाउंट देता है कि अरे ये अमाउंट का एक बिल बना था, या तो आपसे कोई अमाउंट मिसमैच हो जा रहा है, आप कहीं परचेज का सेल कर दिया है या कुछ और बहुत सारी मिस्टेक्स हो जाती है हम लोगों से अकाउंट्स में काम करते करते, बट अमाउंट आपको याद है। अभी यहाँ पे समझ लीजिए एक बिल निकालना है हमको, फोर वन थ्री ज़ीरो अमाउंट का बिल कैसे निकालेंगे, वैसे ही निकालेंगे। लेजर अमाउंट में जाएंगे और यहाँ पे इक्वल टू करेंगे। इक्वल टू करने के बाद मुझे ये फोर वन थ्री ज़ीरो अमाउंट का बिल चाहिए, मैं यहाँ पे फोर वन थ्री ज़ीरो डालूंगा तो फोर वन थ्री ज़ीरो अमाउंट के देखिए दो बिल थे, दोनों भी निकल गए। तो इस तरीके से आप अमाउंट डाल के भी बिल्स निकाल सकते हो। फिर से एक बार बैक जाएंगे हम लोग और एक अमाउंट लेते हैं हम, इसी में से कोई अमाउंट हम ले लेते हैं। ये देखिए सत्रह हज़ार सात सौ वाला अमाउंट हम लेते हैं। समझ लीजिए मुझे सत्रह हज़ार सात सौ अमाउंट ढूंढना है कि सत्रह हज़ार सात सौ अमाउंट का बिल किसी पार्टी को बना हुआ है, वो कैसे ढूंढेंगे? Same pattern alt F twelve करेंगे। ऑल्ट एफ ट्वेल्व करने के बाद हम लोग लेजर अमाउंट में जाएंगे, लेजर अमाउंट में जाने के बाद इक्वल टू सत्रह हज़ार सात सौ में कर दूंगा तो सत्रह हज़ार सात सौ से रिलेटेड जितने अमाउंट्स थे देखिए सब यहाँ पे आ गए हैं। एक ही पार्टी को बार बार बिलिंग हुई है। अभी एक और तरीका देखते हैं, ये आप पेमेंट में जाके भी कर सकते हो, रिसिप्ट में जाके भी कर सकते हो। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है नरेशन से रिलेटेड, तो नरेशन से रिलेटेड एक दो चीज़ देख लेते हैं। डे बुक में चलते हैं सीधा। डे बुक में आपको पता है यहाँ से डी डी प्रेस करेंगे अगर हम लोग हम लोग अभी यहाँ पे ही फर्स्ट गेटवे ऑफ टैली पे ही आजकल तो Tally Prime में डे बुक होता है। ये सेम पैटर्न इसमें भी अवेलेबल है, ये जो Range Report की है Tally Tally E R P nine में भी, तो उससे भी आप ये सब चीज़ें उससे भी कर पाओगे। तो यहाँ पे मैंने एक पीरियड दे दिया है। अभी यहाँ पे एक सिचुएशन है, आपने समझ लीजिए स्टेशनरी में कहीं से पेपर्स लिए हुए, पेपर जो ए फोर साइज़ पेपर लेते हैं वो आपको याद नहीं है कि कहाँ से लिए हैं, आप वो कैसे निकालोगे यहाँ से वो मैं बताता हूँ आपको। यहाँ से वही करना है आपको, ऑल्ट एफ ट्वेल्व करना है। डे बुक में देखिए सब एंट्रीज आ जाती है, receipt, payment, sales order, purchase order, purchase sales सब आ जाता है। तो यहाँ से भी आप डायरेक्ट कर सकते हो, कुछ अमाउंट भी निकालना है निकाल सकते हो, नरेशन का भी निकालना है निकाल सकते हो। ऑल्ट एफ ट्वेल्व यहाँ से मैं करता हूँ। ऑल्ट एफ ट्वेल्व करने के बाद ये पहला जो आएगा वो हमेशा टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन में वाउचर ही आता है। यहाँ से फिर आपको नरेशन टाइप कर लेना है। देखिए नरेशन आ गया। नरेशन टाइप करने के बाद यहाँ पे कंटेनिंग करना है और यहाँ पे सिर्फ पेपर लिख देना है। आ, हम लोग बहुत बार ऐसे लिखते हैं, आपकी कंपनी में आपके काम अलग तरीके से होते होंगे, तो जो आप नरेशन में लिखते हो वो लिख सकते हो। आपने किसी को कन्वेंस का कितना पैसा दिया हुआ है वो आप यहाँ से निकाल सकते हो। यहाँ पे देखिए कंटेनिंग पेपर किया है मैंने, एंड ऑफ द लिस्ट कर दिया है। जैसे एंड ऑफ द लिस्ट किया, देखिए ये तीनों बिल निकल गया। अभी तीनों बिल के नरेशन में देखो यहाँ पे ए फोर साइज़ पेपर लिखा हुआ है, ये दूसरे बिल में ए फोर साइज़ पेपर लिखा हुआ है, ये देखिए छः सौ नम का ये तीसरा बिल, इसमें भी ए फोर साइज़ पेपर लिखा हुआ है। अभी कई बार ऐसी सिचुएशन आती है, मैं आपको ये रियल लाइफ सिचुएशन बता रहा हूँ। हम लोग लेटर हेड प्रिंटिंग करवाते हैं और हमने दो तीन साल पहले किसी से लेटर हेड प्रिंटिंग करवाया था, बट जब हम प्रिंटिंग एंड स्टेशनरीज की एंट्रीज डालते हैं तो हम हम नरेशन में ही लिखते हैं, हम ऊपर सिर्फ प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी डाल देते हैं। तो लेटर हेड हमने प्रिंट करवाया था, हम भूल गए थे कि ये किससे करवाया है हमने, बिकॉज़ हम बाद में जिससे करवा रहे थे, जो हमारा जो स्टोर चेंज हो गया था, शिफ्ट हो गए थे हम लोग, तो हम जहाँ हमारा स्टोर था वहाँ पे हमको ये बहुत महंगा पड़ रहा था। तो हमको ये जानना था कि हमने पिछले बार कहाँ से करवाया था, तीन चार साल पहले किसी से करवाया था, तो हमको वो ढूंढना था। अभी ये आपको ढूंढना है तो कैसे ढूंढोगे, देखिए यहाँ से डे बुक में से ही आपको पीरियड दे देना है, जितने भी साल का देना है आप दे सकते हो। यहाँ से ऑल्ट एफ ट्वेल्व आप करोगे, ऑल्ट एफ ट्वेल्व करने के बाद यहाँ पे वाउचर में ही जाओगे, वाउचर में जाने के बाद सेम आपको नरेशन करना है, अगर आपने नरेशन में डाला होगा तो ही आएगा। यहाँ से आपको जाना है कंटेनिंग में और यहाँ पे देखिए मैं लेटर हेड डाल रहा हूँ।
लेटर हेड डालने के बाद यहाँ पे जब मैं एंड ऑफ लिस्ट करूँगा तो अपने आप आ जाएगा। देखिए यहाँ पे दो अप्रैल का दिख रहा है, यहाँ पे दो हज़ार इक्कीस भी हो सकता है, बीस हो सकता है, उन्नीस भी हो सकता है, पुराना भी हो सकता है, आपकी बिलिंग के ऊपर है। हमारा तीन चार साल पुराना था जो हमने ढूंढ लिया था। ये देखिए फॉर लेटर हेड प्रिंटिंग यहाँ पे नरेशन में लिखा हुआ है। तो चीज़ें आप दो सेकंड में ढूंढ सकते हो, बहुत ईजी है टैली से, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। मैंने आपको इस वीडियो में एड्रेस से ढूंढना बताया, स्टेट वाइज कैसे ढूंढ सकते हो, अमाउंट वाइज बिल कैसे ढूंढ सकते हो, लेजर में आप कैसे ढूंढ सकते हो, अगर आपने नरेशन में नरेशन में आपने अगर कुछ लिखा है तो वैसे आप बिल को किस तरीके से ढूंढ सकते हो। इससे पहले की भी कुछ वीडियोस में मैंने आपको चीज़ें बताई है अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से। यहाँ पे आप देखिए, मैं बैलेंस शीट में मैंने आपको करंट एसेट्स में जाके ये मैंने आपको डिफरेंट डिफरेंट वे में करके बताया है कि आप ऐसे कर सकते हो। यहाँ पे देखिए ऑल्ट एफ ट्वेल्व कर रहा हूँ तो मैंने डेटर्स को अलग अलग स्टेट्स में डिवाइड किया था, मैंने यहाँ पे क्रेडिटर्स को अलग अलग स्टेट में डिवाइड किया था। और मैंने अगर मैं आपको परचेज रजिस्टर में जाके बताऊँ तो मैंने यहाँ पे ये वाला, यहाँ पे देखिए एक्सपेंस का एक वाउचर अलग से बना के मैंने आपको बताया था। यहाँ पे अगर हम कंट्रोल पी करते हैं तो यहाँ पे प्रीव्यू में देखिए मैं आपको बता सकता हूँ, मैंने आपको यहाँ पे अलग अलग वाउचर्स बना के बताए थे कि परचेज में आप एक्सपेंसेस के अलग वाउचर ले सकते हो। और ये भी एक तरीका है। मेरा थोड़ा सा जो मैं टैली आपको बताता हूँ वो थोड़ा सा प्रैक्टिकल वे में होता है, थियोरेटिकल वे में नहीं होता है। थियोरेटिकल वे में भी इन फ्यूचर आएगा। स्टार्टिंग से एक कोर्स चालू करूँगा मैं, जितने भी वीडियोस बना पाऊँ बीस पच्चीस तीस, एक बहुत ही बेटर वे में कोशिश करूँगा आप लोगों के सामने रखने की। दोस्तों ये अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को दबाइए ताकि आपको मेरी नोटिफिकेशन वीडियोस की हमेशा टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thank you for watching my video.